जिस टाइम पे Aadhaar card बना था उस टाइम से लेकर के और जितना बार आधार अपडेट हुआ है वो सारा हिस्ट्री यहाँ पर देखने को मिल रहा है। Aadhaar card किस डेट पे बना था, उसका Enrollment और कब करेक्शन हुआ है उसका Enrollment और डेट, क्या आपने करेक्शन करवाया है, वो सारा चीज़ यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपने अपने आधार में किस डेट पे क्या चीज़ें करेक्शन करवाया है, वो पूरा हिस्ट्री आप खुद से चेक कर सकते हैं। बहुत बार ऐसा होता है कि याद नहीं रहता है कब मैंने क्या चीज़ें कितनी बार करेक्शन करवाई है, तो अगर आप ये हिस्ट्री में चेक कीजिएगा तो यहाँ से आपको पता चल जाएगा कि कब और क्या आपने अपडेट करवाया है। aadhaar update history kaise check करना है वो मैं आपको पूरा प्रोसेस बता रहा हूँ। तो सबसे पहले आपको गूगल क्रोम ओपन करना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है my Aadhaar dot U I D A I dot G O V dot in. आप इस लिंक को अच्छे से देख लीजिए, आपको यही सर्च करना है और इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। तो आपको ये सर्च करना है। जब आप सर्च कीजिएगा तो आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आपको लॉगिन वाले बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको आधार नंबर देना है, जिस Aadhaar card का आप अपडेट हिस्ट्री देखना चाहते हैं वो आधार नंबर देना है। फिर जैसा इस बॉक्स में कैप्चा लिखा हुआ है वो आपको यहाँ पर लिखना है। स्मॉल में है तो स्मॉल में, कैपिटल में है तो कैपिटल में, और नंबर है तो वो नंबर आपको यहाँ पर लिखना है। फिर आपको सेंड OTP पर क्लिक करना है। सक्सेसफुल OTP send हो जाने के बाद आपको यहाँ पर OTP enter करना है। तो जो आपके aadhaar se mobile number रजिस्टर्ड है उस पर OTP जाएगा, तो उस OTP को आपको यहाँ पर लिखना है। सक्सेसफुल लॉगिन हो जाने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर सबसे नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा aadhaar update history, तो इस पर आपको क्लिक करना है। फिर यहाँ पर आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। सबसे ऊपर में आपको एक डेट लिखा हुआ दिखेगा, यानी कि इस डेट से पहले तक जितना बार भी आपने Aadhaar card में करेक्शन वगैरह करवाया है वो आपको नीचे शो करेगा। तो जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर एक लिखा हुआ रिकॉर्ड करके वन ऑफ थ्री, यानी कि अब तक इस Aadhaar card में तीन बार अपडेट हो चुका है। तो वो सारी चीज़ें आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करने पर डिटेल्स में देखने को मिलेगा कि कब और क्या अपडेट हुआ है। तो इस तरह से आप चेक कर सकते हैं अपने Aadhaar card की अपडेट हिस्ट्री। तो अगर इस वीडियो से रिलेटेड आपके अंदर किसी भी तरह का डाउट है तो आप कमेंट कीजिए, जितना हो सकेगा मैं आपको सपोर्ट करूंगा। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को शेयर कीजिए।